हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे छोटे बच्चों का sweater डिज़ाइन। दो दो फंदों का ये डिज़ाइन है, इस तरह से बन के आता है ये। आइए सीखते हैं। बॉर्डर पट्टी बनाने के बाद एक सिलाई पूरी सीधी और एक सिलाई पूरी उल्टी करके हम कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ हम दूसरा कलर यूज़ करेंगे। दो फंदे, ये दूसरे कलर से हमने दो फंदे सीधे बना लेंगे। एक, दो, यहाँ पर फिर ऑफ़ वाइट कलर यूज़ कर रखा मैंने, दो फंदे इसका बना लेंगे। अब यहाँ पर हमने इस तरह से दो फंदे के चार फंदे बनाने हैं। एक बार ऐसे लेंगे, एक बार धागा को आगे की तरफ़ रख के इस तरह हमने ये तीन फंदे बनाने हैं। तीन फंदे बन गए हमारे। और जो फ़र्स्ट वाला फंदा है इसको हम इस तरह से, इस तरह से हम फ़र्स्ट वाला फंदा को बना लेंगे। चार फंदे हमारे बन गए। अब इन चार फंदों में दो फंदों को इसके ऊपर से इस तरह से लेना, इस तरह से लेना है दो फंदों को। फिर इन दोनों फंदों को सीधा बना लेंगे। एक, दो, यहाँ फिर एक बार ऐसे लेंगे या हम एक बार इस तरह से लेना है, फिर धागा को आगे की तरफ़ रखना है, फिर एक बार और लेना है, इसी पॉइंट से एक बार और लेके ये फ़र्स्ट वाला फंदा है उसको हम इस तरह से बना लेंगे। ये दो फंदे के चार फंदे बन गए। अब इन दोनों फंदों को इस फंदे के ऊपर से इस तरह से लेना है, इस तरह से बन के आएगा ये। फिर इन दोनों फंदों को सीधा सीधा करके बना लेंगे। एक सिलाई का डिज़ाइन है छोटे बच्चों का ये। अब बैक साइड में सारे फंदे उल्टे बनेंगे और जो ये वाला धागा है इसको भी हम साथ में लेके चलेंगे। इसको भी हम साथ में लेते हुए चलेंगे।
ये बैक साइड, रॉन्ग साइड हमारी सिलाई भी कंप्लीट हो गई है। ये डिज़ाइन बनने के बाद एक सिलाई पूरी सीधी और एक सिलाई पूरी उल्टी करके हम कंप्लीट कर लेंगे। ये सिलाई भी हमारी कंप्लीट हो गई है। ये रो भी हम उल्टा उल्टा करके बना के कंप्लीट कर लेंगे। ये रो भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। डिज़ाइन बनने के बाद एक सिलाई पूरी सीधी बनानी है और एक सिलाई पूरी उल्टी बना के फिर हम डिज़ाइन शुरू करेंगे। अभी हमने अब इधर हम इस कलर से इसमें हमने अब ये वाला कलर जो ऑफ वाइट है इसमें हम दो फंदे सीधा बना लेंगे। अब इसके बीच से डिज़ाइन बनेगा इस तरह से। एक बार ऐसे लिया, धागा को पीछे की तरफ रखेंगे, एक बार इस तरह से फंदा और लेंगे। तीन फंदे बन गए हैं और एक फंदे को, ये जो फर्स्ट वाला फंदा इसको हम बना लेंगे इस तरह। फिर इन दोनों फंदों को, आगे के दोनों फंदों को इस तरह से ले लेंगे, इस तरह से ले लेंगे। फिर यहाँ दो फंदे सीधे, एक, दो। अब इनके बीच में हम फूल बनाएंगे, फ्लावर बनाएंगे। एक बार इस ढंग से लेंगे, धागे को आगे की तरफ रख के फिर एक बार इस तरह लेके तीन फंदे बन गए हैं। जो फर्स्ट वाला फंदा है इसको हम इस तरह से बना लेंगे। फिर इन चार फंदों में दो फंदों को, इन दोनों फंदों के ऊपर को ऊपर से इस तरह से ले लेंगे।
अब इन दोनों फंदों को सीधा सीधा करके बना लेंगे। एक, दो, इस साइड वाला फंदा इसको हम सीधा बना लेंगे दो। इस तरह से बन के आएगा। उल्टी सिलाई रॉन्ग साइड, ये पूरा हम उल्टा उल्टा करके कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन इसको हम जो दूसरे कलर का हमने धागा लगा रखा इसको हम साथ लेते हुए चलेंगे। इस तरह हम उल्टी सिलाई भी कंप्लीट कर लेंगे। ये उल्टी सिलाई भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। डिज़ाइन बनने के बाद एक सिलाई पूरा सीधा बना लेंगे और एक सिलाई पूरा उल्टा बना लेंगे। और एक सिलाई पूरी उल्टी उल्टी करके कंप्लीट कर लेंगे। पूरा बन के ये इस तरह से आता फ्रेंड्स, ये छोटे बच्चों का sweater डिज़ाइन। आप कोई सा भी कलर यूज कर सकते हैं और पूरा बन के ये इस तरह से आता है बन के। आप देख सकते हैं कोई सा भी दो कलर में आप छोटे बच्चों के लिए आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। Thank you. फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।